अब जब मार्केट का मूवमेंट है, हमें पता नहीं कि मार्केट गिरने वाला है या फिर मार्केट ऊपर जाने वाला है, तो ऐसे टाइम पे हमें पैसा कैसे कमा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि यहाँ पर हमें मार्केट का जो ट्रेंड है वो आइडेंटिफाई हो जाए और जिस तरफ मार्केट मूवमेंट करने वाला है मुझे पहले ही पता चल जाए, ताकि मैं अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकूँ। इस चीज़ को सॉल्व किया है एक इंडिकेटर ने, ठीक है। इंडिकेटर ना ही आपको डायरेक्शन बताता है बल्कि आपको ये बाय और सेल का सिग्नल भी बताता है। ये इंडिकेटर डायरेक्शन भी बताता है कि मार्केट अभी गिरने वाला है और कंटिन्यूअसली गिरेगा भी, और ये इंडिकेटर ये भी बताता है कि मार्केट कहाँ तक जाएगा और किस पॉइंट पर मार्केट को आपको सेल कर देना है, कब बाय करना है, कब सेल करना है, सारा कुछ ये इंडिकेटर आपको बताने की कोशिश करता है। इस इंडिकेटर की कुछ सेटिंग होती है जो आपको चेंज करना होगा, अच्छे से काम करेगा। अगर आपने इस इंडिकेटर के सेटिंग चेंज नहीं की, एज it is अगर आपने इंडिकेटर लगा लिया तो इसका रिजल्ट उतना अच्छा नहीं आएगा। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है कि क्या हमें सिर्फ इंडिकेटर के भरोसे भी ट्रेड लेना चाहिए। देखो, जो बिगिनर्स होते हैं उन्हें तो बस इंडिकेटर देखकर बाय सेल का सिग्नल आ रहा है, बाय कर दो सेल कर दो, ये तो बस बिगिनर्स के लिए। आप यहाँ पर अभी आप एडवांस हो चुके हो तो आपको काफ़ी कुछ चीज़ें समझनी होगी। जब भी आप ट्रेड लेते हो, अगर आपके डायरेक्शन मान लो आपने कॉल साइड का ट्रेड लिया, यहाँ पर देखना ये बाय का सिग्नल मिला, अगर आपने यहाँ पर कॉल साइड का ट्रेड लिया तो मार्केट थोड़ा बाउंस बैक करने के लिए नीचे आता है, तो यहाँ पर आपको लगेगा अभी यहाँ पर लॉस हो रहा है, मेरा प्रॉफिट जा रहा है, तो आप इस मूवमेंट को मिस कर दोगे। समझ में आ रहा है? इस मूवमेंट को आप मिस कर दोगे। तो इस चीज़ को अगर आपको समझना है तो थोड़ा आपको एडवांस होना पड़ेगा। आपको पता होना चाहिए कि मार्केट अभी और ऊपर जाएगा और मेरा प्रॉफिट बन सकता है। तो इस चीज़ को कंट्रोल करने के लिए आपका जो साइकोलॉजिकल साइकिल बिल्ड होता है उसी चीज़ से हमें यहाँ पर ये सब सीखने को मिलता है। देखो, ट्रेडिंग में अगर आपका एक महीना हुआ है, दो महीना हुआ है, दो साल हुआ है, तीन साल हुआ है, इससे कोई मतलब नहीं होता। आप कितना जल्दी ट्रेडिंग को सीख रहे हो, ठीक है। इंडिकेटर लगा दिया, बाय हो रहा है, बाय कर लिया, सेल कर दिया, बाय कर दिया, इससे कोई मतलब नहीं, ठीक है। अब थोड़ा यहाँ पर मैं आपको एडवांस सिखाने की कोशिश करता हूँ। As a use indicator, indicator भी लगाना है और आपको थोड़ा एडवांस भी सिखाने की कोशिश करता हूँ। अगर वीडियो पे पहली बार आए तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आपके लिए लेके आता हूँ। तो फटाफट से इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि मार्केट का ट्रेंड आइडेंटिफाई करना है। इंडिकेटर बाद में लगाना है, इसे मैं बाद में लगाऊंगा। पहले मार्केट का ट्रेंड आइडेंटिफाई करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मार्केट का ट्रेंड आइडेंटिफाई करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट आता है टाइम फ्रेम। टाइम फ्रेम पे जाना है यहाँ पर आपको, और यहाँ पर आपको डेली टाइम फ्रेम सबसे पहले यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। जैसे ही डेली टाइम फ्रेम यहाँ पर आप सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पर मार्केट का ट्रेंड आपको समझने को मिल जाएगा, यानी कि मार्केट अभी गिर रहा है या ऊपर जा रहा है। एक बात हमेशा बोली जाती है ट्रेडिंग में, ट्रेंड is a friend, यानी कि मार्केट का जो ट्रेंड है उस ट्रेंड के साथ अगर आप ट्रेड करोगे तो काफ़ी ज़्यादा चांस है कि आपको प्रॉफिट हो। और मार्केट नीचे जा रहा है और आप बार बार कॉल साइड में एंट्री बना ले हो तो यहाँ पर आपका लॉस होना काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इससे अच्छा है कि यहाँ पर मार्केट का जो ट्रेंड है उसी ट्रेंड को आइडेंटिफाई करो और उसी से आप पैसे बनाओ। अब यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है मार्केट यहाँ से ऊपर गया था, अब यहाँ से गिरावट शुरू हो चुकी है। काफ़ी दिनों से मार्केट में गिरावट आ रही है और फाइनली अगर आप देखोगे तो मार्केट का ट्रेंड अभी डाउन हो चुका है। हाँ, यहाँ पर मानना भी होगा मार्केट का ट्रेंड डाउन हो चुका है, क्योंकि अगर आप यहाँ पर इस मूवमेंट को कैचअप करोगे तो 50% के ऊपर ही ब्रेकआउट कर चुका है। अब 50% तो यहाँ पर मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि या लो से लेकर हाई तक मार्क कर देना, 50% अगर ब्रेकआउट करा है तो ये डाउनफॉल में आ जाएगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है कि यहाँ पर हमें करना क्या है। तो सबसे पहले आपको एक चीज़ करना है कि नीचे की तरफ जो ट्रेन लाइन वगैरह आ रही है उसे ड्रॉ कर लेना है और ट्रेन लाइन के बाद नीचे जो सपोर्ट लेगा मार्केट उस सपोर्ट के आसपास आपको यहाँ पर रुकना है। अब सपोर्ट कहाँ पे आ रहा है, जिस पॉइंट पर मार्केट अभी रुका हुआ है ना उसी के आसपास आप देखना, यहाँ से मार्केट में सपोर्ट लेकर यहाँ से ऊपर गया था, इसी पॉइंट के आसपास सपोर्ट आ रहा है। तो यहाँ पर आपको सिंपल से एक सपोर्ट की लाइन ड्रॉ कर लेनी है, ठीक है। यहाँ पर मैं सिंपल से एक सपोर्ट की लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ, ओके, इस तरह से। देखो ये काफ़ी बेसिक चीज़ है लेकिन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम करती है, रोल प्ले करती है। बाद में आपको इंडिकेटर लगाना है, सबसे पहले ये चीज़ें आपको करनी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। अब यहाँ पर तो हमें सपोर्ट मिल गया कि मार्केट अब यहाँ पर सपोर्ट ले सकता है, ठीक है। अब यहाँ पर हमें टाइम फ्रेम को थोड़ा रिड्यूस करना है। यहाँ पर आपको टाइम फ्रेम रखना है पंद्रह मिनट का, ठीक है। पहले वन डे का टाइम फ्रेम आपको रखना है और फिर पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे आपको शिफ्ट हो जाना है। अब पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम के आपको कुछ इस, इस तरह से देखने को मिलेगा कि यहाँ पर सपोर्ट बना रहा है। अब यहाँ पर ये जो सपोर्ट है सपोर्ट की तरह यहाँ पर भी अब काम कर रहा है, ठीक है। मार्केट अब यहाँ से गिरा और इसी पॉइंट के आसपास अभी सपोर्ट ले रहा है। अब यहाँ पर हमें एक और चीज़ ऐड ऑन करनी होगी जो कि इंपॉर्टेंट आती है कि मार्केट में जो अभी ट्रेंड डाउन चल रहा है, मार्केट अभी यहाँ से नीचे गिर रहा है। अब यहाँ पर इसका ब्रेकआउट देगा या फिर इसके ऊपर जाएगा, इस चीज़ को थोड़ा आइडेंटिफाई करने के लिए हमें एक इंडिकेटर लगाना होगा। इस इंडिकेटर को यहाँ पर आपको लगा लेना है, ठीक है। जैसे आप इंडिकेटर लगा लोगे तो आपको काफ़ी सारे बाय और सेल का सिग्नल मिलेगा, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट आता है कि आप किस पॉइंट पे बाय और सेल करोगे उस पॉइंट के आसपास से बाय और सेल का सिग्नल आना चाहिए। इसलिए यहाँ पर मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि इस इंडिकेटर की कुछ सेटिंग होती है जो आपको चेंज करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं पाँच मिनट पे आता हूँ और इस इंडिकेटर की सेटिंग चेंज करता हूँ ताकि आपको अच्छे से बाय और सेल का सिग्नल दे सके, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखना तो इस इंडिकेटर ने जैसे ही यहाँ पर बाय सेल का सिग्नल दिया है, सपोर्ट के पास ये बाय का सिग्नल दे रहा है, ओके। यहाँ पर देखना बिल्कुल सपोर्ट के पास बाय का सिग्नल दे रहा है बिकॉज ऑफ मार्केट में काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम यहाँ पर जनरेट हुआ, बायर्स काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर एक्टिव थे, तो यहाँ से मार्केट को ऊपर लेके गई। अब कल के दिन डिसाइड होगा, ये इंडिकेटर हमें बताएगा कि कल के दिन अगर मार्केट गैप अप खुलता है और बाय का सिग्नल मिलता है तो डेफिनेटली हमें यहाँ पर कॉल साइड में जाना है, क्योंकि मार्केट अगर सपोर्ट के पास सपोर्ट लेकर भी ऊपर जा रहा है और इंडिकेटर भी हमें बता रहा है कि बाय करना चाहिए तो, तो हमें यहाँ पर कॉल साइड में एंट्री बनाना चाहिए। और दूसरी कंडीशन हो सकती है कि मार्केट अगर सपोर्ट को ब्रेकआउट कर दे, गैप डाउन अगर मार्केट खुले तो यहाँ पर अगर हमें सेल का सिग्नल मिला, कुछ इस तरह से सेल का सिग्नल मिला, जैसे यहाँ पर एक मूवमेंट आया उसी तरह से यहाँ पर भी अगर हमें सेल का सिग्नल मिलेगा तो यहाँ से भी एक बड़ा मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है। कहने का एक ही मतलब है, इस इंडिकेटर को अगर आप यूज कर रहे हो तो हमेशा ध्यान रखना इंडिकेटर के आसपास, ठीक है, सॉरी इंडिकेटर के आसपास नहीं, मार्केट कोई सपोर्ट के आसपास अगर ट्रेड कर रहा है तो इंडिकेटर हमें क्या बता रहा है कि ये बाय करने का बता रहा है या फिर सेल करने का बता रहा है। अब आपको इंडिकेटर के बेसिस पे भी नहीं ट्रेड लेना है तो यहाँ पर आपको थोड़ा वेट करना होगा। कैसे वेट करना होगा, इस सपोर्ट का अगर ब्रेकआउट दिया और इस सेल का सिग्नल यहाँ पर हमें मिल गया तो यहाँ पर हमें डेफिनेटली पुट साइड में जाना है। और सपोर्ट लेकर मार्केट ऊपर जा रहा है और हमें बाय का सिग्नल मिला तो यहाँ पर हमें कॉल साइड में जाना है। तो इस तरह से आप इस इंडिकेटर को लगा के अच्छे से मार्केट का ट्रेंड आइडेंटिफाई कर सकते हो, मार्केट में कब बाय और सेल करना ये भी आप सीख सकते हो। इस इंडिकेटर का यहाँ पर मैं नाम बता देता हूँ और इस इंडिकेटर को सेटिंग कैसे चेंज करनी ये भी आपको बता देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर इनपुट में जाना है, एटीआर पीरियड जो रहेगा उसका 22 ही रहने देना है, एटीआर मल्टीप्लेयर जो होगा वो भी 3 ही रहने देना है। बाकी सारे के सारे ऑप्शन को आपको क्लिक करना है और बाकी स्टाइल में आना है और यहाँ पर आपको दो तीन चीज़ें ऐड ऑन मिलेगी, जैसे कि यहाँ पर लॉन्ग स्टॉप, यहाँ पर आपको एक ग्रीन एक लाइन देखने को मिलेगी, यहाँ पर आपको लॉन्ग स्टॉप, यहाँ पर इस तरह से एक लाइन देखने को मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पर इन दोनों को क्लिक करना है ताकि हमें मार्केट का ट्रेंड पता कर चल सके। और यहाँ पर आपको शॉर्ट स्टॉप और शॉर्ट स्टॉप स्टार्ट दोनों को आपको क्लिक कर देना है और बस आपको यहाँ पर ओके पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मार्केट अगर यहाँ से नीचे गिर रहा है, ठीक है, यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, मार्केट अगर यहाँ से नीचे गिर रहा है तो यहाँ पर जो ग्रीन लाइन बन रही थी, ग्रीन जो बाय का सिग्नल जो दे रहा था, अब यहाँ तक बायर्स का कंट्रोल था। जैसे इस लाइन को इसने ब्रेक किया तो यहाँ पर सेलर का कंट्रोल आ चुका है। जैसे ही सेल का सिग्नल मिले और यहाँ पर एक रेड लाइन बनने लग जाए तब आपको यहाँ पर पुट साइड में एंट्री बनाना है और कॉल साइड में आपको तभी एंट्री बनाना है जब यहाँ पर रेड लाइन को ब्रेक करे और यहाँ पर बाय के लिए यहाँ पर ग्रीन लाइन बनने लगे तो यहाँ पर सपोर्ट के आसपास आकर आपको बाय करना है। आप देख सकते हो अगर आपने इस इंडिकेटर के बेसिस पे ट्रेड किया होगा तो यहाँ पर आपको काफ़ी बड़ा टारगेट मिल रहा है और सेम उसी तरह से इस इंडिकेटर के बेसिस पे आपको यहाँ पर भी काफ़ी बड़ा टारगेट मिल रहा है। तो इस इंडिकेटर का नाम है चंडर लाइन। यहाँ पर इंडिकेटर में जाना है, यहाँ पर आप देख सकते हो, ओके, चंडर लाइन इस तरह से आपको सर्च करना है।
चंडर लायर, चंडर लायर एग्जिट जिस तरह से आप यहाँ पर सर्च करोगे ये वाला इंडिकेटर यहाँ पर देख सकते हो, चंडर लायर एग्जिट, ये सब या नंबर भी आप याद रख सकते हो, चौदह सात तेईस, यहाँ पर आप नंबर भी याद कर सकते हो। इस इंडिकेटर को सिंपल से लगा लेना है और जो भी मैंने सेटिंग बताई वो सेटिंग आपको कर लेनी है। जैसे आप यहाँ पर इंडिकेटर लगा लोगे तो आपको पूरा पूरा बाय सेल का सिग्नल भी मिल जाएगा और आप इसे यूज करके अच्छा खासा प्रॉफिट भी बना सकते हो। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।